fathers day पर दिवंगत singer kk की बेटी ने लिखी भावुक चिट्ठी। पिता को याद कर इमोशनल हुई तमारा। पापा के साथ बचपन की तस्वीरें शेयर कर तमारा ने जाहिर किया अपना दर्द। कहते हैं कि बेटियां पापा की परियां होती हैं, लेकिन अगर किसी बेटी के सिर से पिता के साये की ठंडी छांव ही हट जाए तो फिर बेटी के दिलो दिमाग में दर्द का कैसा तूफान उठता है, ये आप singer kk की बेटी तमारा की इमोशनल चिट्ठी को पढ़कर समझ सकते हैं। तमारा ने लिखी है चिट्ठी अपने पिता के नाम, जिसमें उन्होंने जाहिर किया है अपना सारा दर्द कि किस तरह से पापा के जाने के बाद उनकी जिंदगी सूनी हो गई है। वो कैसे हर दिन अपने पापा का हाथ थामना मिस करती हैं, उनसे बातें करना, उनके साथ खाना खाना, म्यूजिक नोट्स पर टिप्स लेना, सब कुछ बेहद याद आता है तमारा को। दरअसल बीते दिन यानी कि उन्नीस जून को दुनिया भर में fathers day सेलिब्रेट किया गया था। fathers day के मौके पर तमारा को भी अपने पिता की कमी सबसे ज्यादा खली। आखिर अभी कुछ ही दिन तो बीते हैं kk को गए हुए। इकतीस मई की रात कोलकाता में एक शो में परफॉर्म करने के बाद अचानक kk की तबीयत बिगड़ गई थी। उन्हें दिल का दौरा पड़ा था जो उनके लिए जानलेवा साबित हुआ। अपने पिता को याद कर उनकी बेटी तमारा ने अपनी फीलिंग्स को पोस्ट में जाहिर करते हुए लिखा है, मैं आपको खोने का दर्द सौ बार सह लूंगी अगर मुझे मेरे पिता के रूप में आप एक सेकंड के लिए भी और मिल जाए तो। आपके बिना जिंदगी अंधेरे से भरी है डैड। आप दुनिया के सबसे क्यूट और प्यारे पिता थे जो कॉन्सर्ट से घर आकर हमें गले लगाते थे। मैं आपके साथ खाना खाना मिस करती हूँ, हमारे लाफिंग सेशंस मिस करती हूँ, किचन में हमारा सीक्रेटली स्नैक खाना मिस करती हूँ। मुझे आपको अपने म्यूजिक और वॉइस नोट के आइडिया दिखाना याद आता है। मैं आपका रिएक्शन मिस करती हूँ, आपका हाथ थामना मिस करती हूँ। इसके साथ ही तमारा ने पापा के साथ अपने बचपन की भी कुछ तस्वीरें शेयर की हैं। इनमें से एक तस्वीर में kk ने अपने बेटे नकुल और बेटी तमारा को अपनी गोद में उठाया हुआ है, तो एक तस्वीर में तमारा पापा की गोद में बैठे हुए कीबोर्ड बजाते हुए दिख रही हैं। एक तस्वीर में kk और तमारा झील के किनारे कुछ खाते हुए दिख रहे हैं, तो एक तस्वीर हाल ही की है जिसमें दोनों स्टूडियो के अंदर खड़े स्माइलिंग पोज दे रहे हैं। kk और तमारा की ये तस्वीरें देख उनके फैंस भी भावुक हुए जा रहे हैं। kk के नाम तमारा का ये पोस्ट सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। बता दें कि महज तिरपन साल की उम्र में kk के संगीत का सफर खत्म हो गया था। kk अपने पीछे अपनी पत्नी ज्योति और दो बच्चों नकुल कृष्ण कुन्नत और बेटी तमारा कुन्नत को छोड़ गए हैं। नकुल और तमारा दोनों ही अपने पिता के नक्शे कदम पर चलकर संगीत की दुनिया से अपना रिश्ता जोड़े हुए हैं। kk के बेटे नकुल कृष्ण कुन्नत पेशे से म्यूजिशियन और प्रोड्यूसर हैं, वहीं तमारा सिंगर, म्यूजिशियन और म्यूजिक कंपोजर हैं। Bureau report, E twenty four.